हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, ये जितने भी प्रश्न हैं आपके दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार बीस, उन्नीस, अट्ठारह, सत्रह, सोलह में ये सभी प्रश्न आपके कई बार रिपीट हो चुके हैं, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सत्ताईस फरवरी के विज्ञान के पेपर में इनमें से बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सेम टू सेम पूछेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी प्रश्न लिए गए हैं ये पूरे किताब का निचोड़ है। फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं कि इन्हीं में से सवाल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपका पहला सवाल है कि एक उत्तल लेंस की क्षमता टू डी है, इसकी फोकस दूरी है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपकी उत्तल लेंस की फोकस दूरी पूछ रहा है यहाँ पे। यहाँ पे क्षमता बराबर पी इक्वल टू होता है वन अपान एफ, जहाँ एफ क्या होता है मीटर में होता है तो वन अपान एफ लेते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे सेंटीमीटर दिया है तो सेंटीमीटर के लिए क्या करते हैं, सौ बटा के एफ लेते हैं। यहाँ से एफ का मान पूछ रहा है तो देखिए पी का मान कितना दिया है टू डी, एंड डी का मतलब डायोप्टर होता है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे सौ कर लीजिए, यहाँ पे एफ कर लीजिए, एफ बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा सौ और दो को यहाँ कर लीजिए, सौ बटा के दो हो जाएगा। जब इसमें भाग देंगे कितना हो जाएगा पचास सेंटीमीटर। और देखिए ऑप्शन में कौन सा है पचास सेंटीमीटर, तो ऑप्शन में देखेंगे तो आपका बी वाला सही है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि उत्तल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति होती है। देखिए फ्रेंड्स, उत्तल दर्पण है तो उत्तल दर्पण के द्वारा आपको पता होगा सिर्फ एक ही प्रतिबिंब बनता है, वो भी बनता है आपका आभासी बनता है और सीधा बनता है। ठीक है फ्रेंड्स, इससे उत्तल दर्पण से एक ही प्रतिबिंब बनता है, वो भी आभासी और सीधा बनता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए आप कि वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकंड है। तीन बटा दो अपवर्तनांक वाले कांच में प्रकाश की चाल होगी। देखिए फ्रेंड्स, अपवर्तनांक बराबर फार्मूला होता है एन इक्वल टू अपवर्तनांक को एन से दिखाते हैं, एन बराबर होता है सी अपान भी, जहां सी जो होता है वायु में प्रकाश की चाल है, भी जो होता है माध्यम में प्रकाश की चाल है। देखिए यहाँ पे अपवर्तनांक कितना दिया है तीन बटा के दो, तो यहाँ पे तीन बटा के दो रखेंगे और सी यानी वायु में प्रकाश की चाल कितना दिया है तीन गुणे दस पे आठ दिया है। ठीक है, अपान क्या है भी, भी का मान ज्ञात करना है। अब देखिए भी का मान कैसे ज्ञात करेंगे, आप तिरिया गुणा कर लीजिए, कितना होगा तीन भी हो जाएगा, इधर करेंगे दो का दो तीन छः गुणे दस पे आठ हो जाएगा। यहाँ भी का मान ज्ञात कर छः गुणे दस पे आठ अपन कितना होगा, तीन यहाँ पे आएगा, तीन के तीन, तीन दूना के छः, कितना आएगा, दो गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पे आप ऑप्शन में देखिए कि दो गुणे तीन दस पे आठ कहाँ पे दिया है, तो इसमें जब ऑप्शन देखेंगे तो आपका पहला वाला सही है, दो गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि प्रकाश का वह गुण जिसके कारण आसमान नीला दिखाई देता है। ऑप्शन है परावर्तन, अपवर्तन, प्रकीर्णन या वर्ण विक्षेपण। देखिए फ्रेंड्स, प्रकाश का वह गुण जिसके कारण जो आसमान जब हमें नीला दिखाई देता है किस परिघटना के कारण दिखाई देता है, तो परिकिरण के कारण दिखाई देता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। ठीक है, आसमान का नीला दिखाई किस घटना पर आधारित होता है, प्रकिरण के आधार पर। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए वैद्युत शक्ति से है आपका कि वैद्युत शक्ति का सूत्र होता है, यानी वैद्युत शक्ति का सूत्र क्या है, देखिए आपका P equal to V upon I दिया है, P equal to I upon V है, या P equal to V I या P equal to V square upon I. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डायरेक्ट आप फार्मूला याद रखिएगा, वैद्युत शक्ति P equal to होता है वी आई, डायरेक्ट आप फार्मूला रखिए। एक फार्मूला तो ये होता है जिसका सही जवाब आपका होगा सी। इसके अलावा फार्मूला याद रखिएगा P equal to V square upon R होता है, एक फार्मूला ये भी होता है, साथ में इसे भी याद रखिए। और एक फार्मूला होता है P equal to I square R होता है। ये तीन फार्मूला होता है वैद्युत शक्ति का, तो इसे आप याद रखिएगा। इन तीनों में से कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। अगला सवाल है छठवां नंबर का कि किसी तार की लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई की तीन गुनी करने पर उसका प्रतिरोध होगा। देखिए फ्रेंड, जब प्रतिरोध को यहाँ पे लंबाई है, लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई कितने गुना, तीन गुना, चार गुना, छः गुना करता है, तो नया प्रतिरोध are dash बराबर होता है एन स्क्वायर are. ठीक है फ्रेंड्स, देखिए एन जो होता है गुना है, यानी कितना गुना, तीन, यानी तीन का स्क्वायर are कर लीजिए, तीन का स्क्वायर नौ हो जाता है, नौ आर, यानी कि जो आपका नया प्रतिरोध मिलेगा पुराना प्रतिरोध का कितना गुना हो जाएगा, नौ गुना। तो इसका सही जवाब आप ऑप्शन में देखिए नौ गुना कहाँ पे दिया है, इसका सही जवाब होगा ए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि हीटर का तार बना होता है, ऑप्शन है तांबे का बना होगा, पीतल का बना होगा, नाइक्रोम का या लोहा का। जो हीटर होता है फ्रेंड्स उसका तार हमेशा नाइक्रोम का बनाया जाता है, तो इसका सही जवाब होगा नाइक्रोम। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको एक प्रश्न और बताते हैं, इसको भी याद रखिएगा, जो बल्ब होता है ना उसका बल्ब का जो तार होता है किसका बना होता है, टंगस्टन का बना होता है, टंगस्टन। ठीक है, इसको याद रखिएगा, ये पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है। तो हीटर का तार किससे बना होता है, नाइक्रोम का, और बल्ब का जो बना होता है तार किसका, टंगस्टन का बना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है ओम के नियम के अनुसार विभवांतर धारा के बीच ग्राफ होगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स ओम के नियम के अनुसार आपका विभवांतर और धारा में संबंध क्या होता है। देखिए आर यहाँ पे होता है, ओम के नियम के अनुसार क्या होता है, वी अपान आई होता है और ये आर कांस्टेंट के बराबर होता है। तो ये फार्मूला डायरेक्ट आप याद रखिएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि इसका जो ग्राफ होता है ना आपका एक लीनियर ग्राफ प्राप्त होता है। कैसा प्राप्त होगा, सीधी एक रेखा ग्राफ प्राप्त होता है ओम के नियम के अनुसार। और इसमें संबंध याद करें we equal to आई होता है। इस प्रकार इसका संबंध भी आप याद रखिएगा। इन तीनों में से कोई एक सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछ सकता है। तो फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन में क्या दिया है कि ओम के नियम के अनुसार विभवांतर व धारा के बीच ग्राफ कैसा मिलेगा। तभी बताएं फ्रेंड्स कैसा ग्राफ होता है, सीधी रेखा होता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा सरल रेखा। इस प्रश्न इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा ए। चलिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरक के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था। देखिए फ्रेंड्स वैद्युत चुंबकीय प्रेरक, इसको आप जरूर याद रखिएगा कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरक के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था। ऑप्शन हेनरी ने, फैराडे ने, ओस्टर्ड ने या गॉस ने। तो फ्रेंड्स विद्युत चुंबकीय प्रेरक का नियम का प्रतिपादन फैराडे नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो इसका सही जवाब होगा फैराडे। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है। यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? ऑप्शन वेबर प्रति मीटर, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या वेबर या वेबर गुणे मीटर। देखिए वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता होता है बी इक्वल टू क्या होता है, फाइव अपान ए। यहाँ फाइव क्या है आपका वेबर है और ये इसका ए मतलब होता है मीटर स्क्वायर, यानी ये क्षेत्रफल को दिखाता है, तो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। इसका सही जवाब होगा आपका बी। तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है फ्रेंड्स, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप रसायन विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को देखते हैं। अब संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? आप जितने भी संगमरमर हो गया, धावन सोडा हो गया, इन सब का फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत देता है। संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? ऑप्शन है सी ए ओ है, सी ए सी ओ थ्री है, C A S O four है या C A O H twice है। तो फ्रेंड्स जो संगमरमर होता है उसका रासायनिक सूत्र होता है C A C O three. तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। तो संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? कैल्शियम कार्बोनेट होता है, यानी C A C O three होता है। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का बारहवां नंबर का सवाल है कि धातु जो सामान्य ताप पर द्रव है, यानी कि कौन सा ऐसा धातु है जो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है?
ऑप्शन है पारा, लोहा, ब्रोमीन या जल। तो फ्रेंड्स धातु जो है सामान्य अवस्था पे द्रव में पाया जाता है वो होता है आपका पारा। तो इसका सही जवाब होगा पारा। फिर इसके साथ आप इसका सिंबल जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, इसका हिंदी ना लिख के कभी कभी सिंबल दे देता है तो ये एच जी होता है। पारा का सिंबल क्या होता है? एच जी। तो कभी कभी हिंदी ना लिख के सिंबल देता है। धातु जो सामान्य ताप पर द्रव में होता है पारा, और सिंबल इसका होता है एच जी। इसको साथ में आप याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। आपके सामने ये तेरह नंबर का सवाल है कि पीतल है। पीतल क्या है फ्रेंड्स? विषमांगी मिश्रण है, यौगिक है, उपधातु है या मिश्र धातु है। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा जो पीतल होता है आपका एक मिश्र धातु होता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। तो पीतल क्या है फ्रेंड्स? मिश्र धातु, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो पीतल क्या है आपका? मिश्र धातु है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण का मान H plus ion बराबर दस पे माइनस पाँच मोल प्रति लीटर है, तो पी एच मान होगा। देखिए फ्रेंड्स इसको डायरेक्ट आप कैसे लगा सकते हैं। देखिए जब hydrogen ion H plus ion देगा ना, देखिए ये ध्यान दीजिएगा, आपको O H minus एक होता है और एक H plus ion होता है। तो यदि H plus ion देगा यानी हाइड्रोजन आयन लिखा रहेगा और सांद्रण लिखा होगा और इस तरह दस पे माइनस पाँच घात दिया होगा तो इसका पी एच मान निकालना होगा ना। तो जो यहाँ पे लिखा होगा माइनस पाँच है तो आपका आंसर प्लस पाँच में बताइएगा, यदि प्लस पाँच लिखा होगा तो आप आंसर क्या हो जाएगा माइनस पाँच में, यानी चिन्ह के अपोजिट बताइएगा। तो चलिए हाइड्रोजन आयन सांद्रण का जो पी एच मान होता है दस पे माइनस पाँच दिया है तो इसका पी एच मान क्या होगा फ्रेंड्स? इसका पी एच मान होगा प्लस पाँच। ऑप्शन में देखिए इसका सही जवाब आपका होगा ए। तो इस इसको ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, जैसे बताए हैं ना एच प्लस आयन देगा तो इस पर जो घात रहेगा माइनस में रहेगा तो आपका आंसर प्लस में लिखना है, और प्लस रहेगा तो इसका आंसर आपको माइनस में बताना है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि धावन सूत्र का रासायनिक सूत्र बताना है आपको। देखिए फ्रेंड्स धावन सोडा हुआ, ब्लीचिंग पाउडर हो गया, ठीक है, खाने वाला सोडा, ये सब आप जरूर याद रखिएगा कि धावन सूत्र का रासायनिक सूत्र क्या है। Option N A two C O three dot ten H two O, N A H C O three, N A C L, N H four C L. तो फ्रेंड धावन सूत्र का जो रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three dot ten H two O होता है। तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा, N A two C O three dot ten H two O होता है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स इसमें जो एन ए सी एल है ये नमक का फार्मूला है, N H four C L है ये आपका अमोनिया का फार्मूला है, N A H C O three जो होता है आपका आ, इसे सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है सोलहवें नंबर का। देखिए एल्यूमिनियम का अयस्क होता है, ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट होता है, ठीक है। एल्यूमिनियम का अयस्क पूछ देता है, कभी पारे का अयस्क पूछ देता है, इस तरह आप याद रखिएगा ना।
एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क क्या होता है? ऑप्शन है कोरंडम होगा, रूबी होगा, काओलिन होगा या बॉक्साइट होगा। तो एल्युमिनियम को देखिए, पहले तो एल्युमिनियम को ए एल से दिखाते हैं, ठीक है, और एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क क्या होता है? बॉक्साइट होता है। तो इसको आप याद रखिएगा कि एल्युमिनियम का अयस्क क्या होता है? बॉक्साइट होता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि मिश्र धातु सोल्डर में होता है, यानी सोल्डर किससे मिलकर बना होता है? देखिए पीबी मतलब लेड और जिंक का, लेड और टीन का, कॉपर और टीन का, जिंक और टीन का। तो फ्रेंड्स आप सोल्डर को याद रखिएगा, सोल्डर जो होता है लेड और प्लस टीन का बना होता है, ठीक है, टीन, लेड और किसका बना होता है? टीन का। इसका सही जवाब आपको होगा बी। तो मिश्र धातु जो सोल्डर है किसका बना होता है फ्रेंड्स? लेड और टीन का बना होता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे एल्काइन का सूत्र होता है। देखिए फ्रेंड्स आपको एल्काइन, एल्केन, एल्कीन पूछता रहता है, तो इन तीनों सूत्रों को आप जरूर याद रखिएगा कि एल्काइन क्या होता है, एल्कीन क्या होता है, एल्काइन, ठीक है। देखिए एल्काइन का सूत्र जो यहाँ पे होता है आपको बता देते हैं, एल्काइन का सूत्र जो होता है कि C N H two N minus two होता है। क्या होता है एल्काइन का सूत्र? C N H two N minus two. देखिए अब यहाँ पे कार्बन कितने हैं, पहले तीन तीन है तो तीन को लीजिए, कार्बन तीन है, एच देखिए दो गुणे तीन, एन के जगह कितना है तीन माइनस दो कर लीजिए। देखिए सी थ्री करेंगे और एच तीन दुना के छः और माइनस दो करेंगे, देखिए आपका कितना होगा सी थ्री एच, छः में से दो गया चार, तो आपका क्या आंसर बनेगा आपका? तो एल्काइन का सूत्र क्या होगा? सी थ्री एच फोर होगा। इसका सही जवाब होगा आपका A, C three H four होगा। तो एल्काइन का सूत्र क्या होगा? तो इसको भी याद रखिएगा, साथ में इस पर आप यदि कार्बन देते हैं कार्बन के परमाणु की संख्या रख के आप हल करके देख लीजिएगा कि एल्काइन का सूत्र कौन सा बन रहा है। तो इसका सही जवाब आपको होगा ए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्न में क्षारीय धातु है। अब क्षारीय धातु देखिए आपको जो पहला जैसे आवर्त सारणी पढ़े होंगे ना, तो पहला वर्ग हो गया या दूसरे वर्ग हो गया, ठीक है, इसमें जितने भी तत्व पाए जाते हैं वो सभी तत्व क्या होते हैं? क्षारीय धातु होते हैं। इसमें ऑप्शन में देखिए पहला वर्ग क्या है? Sodium, beryllium, aluminium, zinc. तो फ्रेंड्स पहला वर्ग में देखेंगे तो आप पहले वर्ग में जब वो आवर्त सारणी में देखेंगे तो उसमें आता है एन ए। इसका सही जवाब क्या होगा? निम्न से क्षारीय धातु याद रखिएगा, जैसे सोडियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ठीक है, मैग्नीशियम हो गया, तो इस तरह आप याद रखिएगा, ठीक है। ये पोटेशियम भी आपके क्या है? क्षारीय धातु है। इस तरह आप जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न है सभी प्रश्नों का आप जरूर याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने बीसवां नंबर का सवाल है कि आधुनिक आवर्ती वर्गीकरण का आधार है, यानी आधुनिक जो आवर्त बनाया गया था किसके आधार पर बनाया गया है? परमाणु द्रव्यमान के आधार पर, संयोजकता के आधार पर, परमाणु संख्या के आधार पर या रासायनिक क्रियाशीलता के आधार पर।
तो आधुनिक आवर्ती जो वर्गीकरण का आधार माना गया था फ्रेंड्स, परमाणु संख्या के आधार पर माना गया था। ठीक है, तो आधुनिक आवर्ती वर्गीकरण किसके आधार है? परमाणु संख्या के आधार पर तत्वों को आवर्त सारणी में रखा गया है। तो इसका सही जवाब होगा बीसवां का बी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने ये बायोलॉजी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं कि मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है। इसको जरूर याद रखिएगा कि मनुष्य जो होता है उसमें लार ग्रंथि कितने होते हैं, एक जोड़ी होगा, दो जोड़ी, तीन जोड़ी या चार जोड़ी। तो मनुष्य में जो लार ग्रंथियों की संख्या होती है फ्रेंड्स आपका एक जोड़ी होता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। तो मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या कितना होती है फ्रेंड्स, एक जोड़ी होती है। इसको आप साथ में याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके एग्जाम के लिए वी वी आई प्रश्न, जितने भी प्रश्न करवा रहे हैं फ्रेंड्स आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पादप में जाइलम उत्तरदायी है। जाइलम किसके लिए उत्तरदायी होता है फ्रेंड्स? देखिए इसको ट्रिक से अभी आप याद रख सकते हैं। देखिए जाइलम आ रहे हैं, जाइलम मतलब जल, देखिए जा से हो जाए अब जल याद रखिए, जा से जल याद रखिए। ठीक है, जा से किस क्या याद रखेंगे, जल। और जल यानी कि जाइलम जो होता है किसके लिए उत्तरदायी होता है, तो जल के परिवहन के लिए उत्तरदायी होता है। तो इसका सही जवाब आप देख लीजिए फ्रेंड क्या होगा आपका, ए होगा। तो पादप में जाइलम उत्तरदायी है तो किसके लिए, जल का वहन करने के लिए उत्तरदायी होता है। इसके साथ में आपको एक और प्रश्न बताते हैं फुल ए। देखिए जाइलम जा से याद रखें जल, जल जो जल का वहन कौन करता है आपका, जाइलम करता है। इसी तरह फ्लोएम का याद रखिएगा, फ्लोएम जो होता है भोजन का वहन करता है पेड़ पौधे में। तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। यदि फ्लोएम पूछता है तो बी होगा, जाइलम पूछा है तो आपका जल का वहन। तो तेईसवां का आपका सही जवाब होगा ए होगा। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो बताए हैं आपका फ्लोएम का बताए हैं तो कन्फ्यूजन मत होइएगा, ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत पूछता है, जाइलम फ्लोएम। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन है। आपको इसमें बताना है कि कौन सा एक पादप यानी पेड़ पौधे में कौन सा हार्मोन पाया जाता है। जैसे इंसुलिन है, थायरॉक्सिन है, एस्ट्रोजन है या साइटोकाइनिन है। देखिए फ्रेंड्स इस तरह देखेंगे, जैसे इंसुलिन हो गया आपका मनुष्य में पाया जाता है, थायरॉक्सिन क्या होता है मनुष्य में पाया जाता है, एस्ट्रोजन क्या होता है मनुष्य में पाया जाता है, जबकि जो पादप होता है पादप में जो होता है साइटोकाइनिन पाया जाता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। तो पादप हार्मोन कौन सा है फ्रेंड्स, साइटोकाइनिन है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि मादा लिंग हार्मोन को कहते हैं, यानी जो मादा में हार्मोन पाया जाता है उसे हम कौन सा हार्मोन कहते हैं। जैसे इंसुलिन कहते हैं, एंड्रोजेन कहते हैं या एस्ट्रोजेन कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो मादा में हार्मोन पाया जाता है वो एस्ट्रोजेन होता है। तो इसमें कौन सा सही होगा, सी। तो मादा के जो लिंग होता है उसमें कौन सा हार्मोन होता है फ्रेंड्स, एस्ट्रोजेन होता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है छब्बीस नंबर का कि पराग कोश में होता है, यानी जो पराग कोश होता है उसमें क्या होता है, बाह्य दल होता है, अंडाशय होता है, अंडप होता है या परागकण होता है। देखिए पराग कोश जो होता है फ्रेंड्स उसमें परागकण होते हैं, तो इसमें क्या होगा सही जवाब डी। तो पराग कोश में क्या होते हैं, परागकण। इसको याद कैसे रखेंगे, देखिए परा है, यहाँ पे परा है, परा परा से याद करें पराग कोश में परागकण। एक आध दो बार पढ़ेंगे तो आपको ये सवाल याद हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि पुरुष में लिंग गुणसूत्र होते हैं। देखिए आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको जरूर याद रखिएगा। ठीक है, जितने भी प्रश्न करवा रहे हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसमें पुरुष में लिंग गुणसूत्र कितने होते हैं, स्त्री में लिंग गुणसूत्र कौन सा है, इसको जरूर याद रखिएगा। दोनों प्रश्न आपको बताते हैं, आपको बोर्ड के एग्जाम में जरूर छपेगा। तो पुरुष में लिंग गुणसूत्र होता है एक्स वाई होता है या यक्स यक्स होता है या वाई होता है या यक्स होता है। तो फ्रेंड्स जो पुरुष होते हैं, पुरुष में जो लिंग गुणसूत्र होते हैं आपका ए यक्स वाई पाया जाता है। तो पुरुष में लिंग गुणसूत्र क्या होता है फ्रेंड्स, यक्स वाई होता है। जबकि आपका पूछता है यहाँ पे प्रश्न चेंज करता है कि स्त्री में लिंग गुणसूत्र कितने होते हैं, मतलब क्या होता है, तो यक्स यक्स होता है। तो यक्स यक्स जो होता है ये स्त्री में होता है। ठीक है, आप याद रखिएगा कि जो स्त्री होती है, स्त्री में क्या होता है यक्स यक्स, और पुरुष में क्या होता है यक्स वाई होता है। ठीक है, देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था। देखिए जीन शब्द है ना, इसका प्रयोग किसने किया था, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, आपके पेपर में पूछता रहता है। ऑप्शन है मेंडल ने किया था, जो हेंसन ने किया था, बीजमान ने किया था, एवरी ने किया था। तो जीन शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया था जो हेंसन नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब जो हेंसन होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न आपके कंप्लीट होते हैं, जिसमें हम जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण अट्ठाईस क्वेश्चन कराए हैं। इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न फंसेंगे। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार का यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।